आल का अंतिम चंद्रग्रहर संपन, खगोलिय घटना के अधार्मिक और बैज्ञानिक महत्व नमस्कार मैं हूँ जोती प्रिया और आप देख रहे हैं मेरे साथ भारत मीडिया आज वर्ष 2022 का अंतिम ग्रहर चंद्रग्रहर के रूप में दिखाई दिया इस खगोलिय घटना को लेकर कुछ किवन दितियों सहित बैज्ञानिक कारण भी बताये गए हैं धर्म ग्रंथों में चंद्रग्रहर के बारे में उलेक है कि चंद्रग्रहर तब लगता है जब राच्छसों के देवतार राहू चंद्र और शुर्यों को अपने मूँ में जकर लेते हैं इस खगोलिय घटना का बैज्ञानिक सिर्धान्त भी लगबग यहीं कहता है चंद्रग्रहर को नकराक्तमकता भरा और नकराक्तमक उर्जा का प्रतिक माना गया है भारत में चंद्रग्रहर की सुरुवात आज दोपहर दो बजकर 40 मिनट पर हुई इस समय चंद्रग्रहर आंसिक देखा गया पुर्ण चंद्रग्रहर दोपहर 3 बजकर 47 मिनट से प्रारंब होकर 5 बजकर 30 मिनट तक देखा गया जबकि 6 बज कर 33 मिनट पर आज ग्रहर समाप्त हुआ जो 30 विदो के अनुसार जब दो ग्रहन एक ही महीने में और वह भी 15 दिन के अंदर होते हैं तो इस परिष्थितियों में तूफान, भुकंप जैसी प्राकिर्थिक आपदाएं और बड़ी संख्या में जन हानी के योग बनते हैं धन्यवाद आप देखते रहें भारत मीडिया बलियां से घंस्याम सर्मा की रिपोर्ट